नमस्कार मित्रों, मैं हूं अनिल, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। आज हम लोग समावेशी शिक्षा के अनुकूल कक्षा के घटक क्लास कंपोनेंट्स के बारे में अध्ययन करेंगे। यहां से आपके D El Ed, B Ed semester और अदर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए मित्रों, हम लोग शुरू करते हैं कक्षा के घटक। कक्षा प्रबंधन के विभिन्न घटक होते हैं जो कि कक्षा प्रबंधन के आवश्यक पक्ष हैं। यह विभिन्न घटक कक्षा क्रियाकलापों के प्रबंधन में विभिन्न भूमिकाएं निभाते हैं। देखिए मित्रों, कक्षा के घटक किसे कहते हैं, आप इसे एक मिनट समझ लीजिए। देखिए मित्रों, यदि हम बात करें सिर्फ घटक किसे कहते हैं, घटक की वैज्ञानिक परिभाषा होती है किसी भी पदार्थ की लघु इकाई को ही हम घटक कहते हैं। लेकिन मित्रों, यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा के घटक किसे कहते हैं। देखिए मित्रों, यदि हम बात करें कक्षा के घटक की, तो एक कक्षा के घटक में सबसे पहले हम एक आपके सामने विद्यालय बना लेते हैं। देखिए मित्रों, जैसा कि आपका यह एक विद्यालय हो गया, विद्यालय का निर्माण कौन करता है? मित्रों, विद्यालय का निर्माण जैसे कि आपके यह कौन करते हैं, प्रबंधक करते हैं। प्रबंधक विद्यालय का निर्माण करते हैं। प्रबंधक किसको रखता है? व्यवस्थापक को रखता है। व्यवस्थापक किसको रखता है? प्रिंसिपल को रखता है। प्रिंसिपल का कार्य क्या होता है? प्रिंसिपल विभिन्न शिक्षकों को रखता है। विभिन्न शिक्षक क्या करते हैं? विभिन्न शिक्षक जोड़ते हैं छोटे छोटे बच्चों से। अब दोस्तों, फिर छोटे छोटे बच्चे किस में रहते हैं? विद्यालय में रहते हैं। तो मित्रों, क्या है, एक जो सर्किल बना, जो एक गोला बना, एक दूसरे पर आश्रित हुए, तो इसे हम क्या कहेंगे? इस छोटे छोटे पार्ट को मित्रों हम लोग घटक कहेंगे। देखिए मित्रों, जैसे कि जो है प्रबंधक है, प्रबंधक आपका आ जाएगा व्यवस्थापक, व्यवस्थापक बाद प्रिंसिपल, प्रिंसिपल बाद शिक्षक, शिक्षक के बाद विद्यार्थी, विद्यार्थी विद्यालय में आएंगे, पाठ्यक्रम पर निर्भर होंगे। तो ये जो छोटे छोटे पार्ट बनते हैं, जो छोटे छोटे विषय वस्तु बनते हैं, तो दोस्तों इसे हम क्या कहते हैं? इसे ही हम घटक कहते हैं। यदि हम कक्षा के घटक की बात करें तो आपकी कक्षा में कौन कौन आते हैं? कक्षा में आपके विद्यार्थी आते हैं, आपके शिक्षक आते हैं, और दोस्तों कक्षा में कौन आता है? आपका पाठ्यक्रम आता है। तो ये दोस्तों कक्षा के घटक हुए। अभी मित्रों बात करते हैं पहला पॉइंट, कक्षा प्रबंधन का शिक्षक एक मुख्य घटक। दोस्तों आप घटक को समझ चुके हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं टीचर एज प्रिंसिपल कंपोनेंट्स और इंडिपेंडेंट वेरिएबल। व्यवस्थापक या प्रबंधन प्रबंधनकर्ता के रूप में अध्यापक कक्षा प्रबंधन का मुख्य घटक होता है। अध्यापक अधिकांश कक्षा क्रियाकलापों का प्रबंधन तथा नियंत्रण करता है। अध्यापक कक्षा प्रबंधन में अधिगम स्वरूप का निर्माण करके विद्यार्थियों के अधिगम में वृद्धि हेतु अपनी शिक्षण गतिविधियों को संगठित करता है। वह कक्षा प्रबंधन में विद्यार्थियों को अभिप्रेरित प्रोत्साहित करता है। अध्यापक अपने अनुदेशीय कार्यक्रम की प्रभावशीलता का भी मूल्यांकन करता है।
देखिए मित्रों, कक्षा प्रबंधन के रूप में शिक्षक की क्या भूमिका होती है, क्या इसके कार्य होते हैं, क्या इसके घटक होते हैं, इसकी बात करें तो जैसे कि आपकी एक विद्यालय की व्यवस्था के रूप में प्रबंधनकर्ता व्यवस्थापक का कार्य होता है। ठीक मित्रों, जो अध्यापक होता है, अध्यापक कक्षा के प्रबंधन के लिए अध्यापक कक्षा के प्रबंधन के लिए विभिन्न क्रियाकलाप करता है। जो एक अध्यापक होता है वह डायरेक्ट डायरेक्ट बच्चों से जुड़ता है। तो दोस्तों बच्चों को पढ़ाने के लिए विभिन्न शिक्षण विधियाँ विधियाँ अपनाता है, विभिन्न क्रियाकलाप करता है। और दोस्तों बच्चों के अधिगम के ज्ञान में वृद्धि करने के लिए वह विभिन्न कार्यक्रम प्रस्तुत करता है, विभिन्न कार्य प्रबंधन प्रणाली को अपनाता है। तो दोस्तों क्या है, शिक्षक एक मुख्य घटक के रूप में कार्य करता है विद्यालय में कक्षा कक्ष में। तो इस प्रकार कक्षा कक्ष का मुख्य घटक कौन हो गया, शिक्षक हो गया। शिक्षक दोस्तों एक स्वतंत्र चर होता है। यहाँ पर हम दूसरे पॉइंट में उसकी बात करेंगे, अर्जित चर अथवा घटक के रूप में विद्यार्थी। देखिए मित्रों, जो विद्यार्थी होता है वह एक अर्जित चर के रूप में कार्य करता है। तो देखिए, स्टूडेंट एस डिपेंड वेरिएबल और कंपोनेंट्स। विद्यालय में विद्यार्थी की क्या भूमिका होती है, विद्यार्थी किस घटक के रूप में कार्य करते हैं, इस पॉइंट में हम लोग इसी के बारे में अध्ययन करेंगे। विद्यार्थी कक्षा का द्वितीय या आश्रित चर होता है। शिक्षण का उद्देश्य अधिगम को सरल बनाना है। अधिगम शिक्षक पर निर्भर होता है। यदि शिक्षण स्मृति स्तर पर कराया जाता है तो बार बार दोहराना अधिगम कहलाता है। बार बार दोहराने से शिक्षण के समझने के स्तर में वृद्धि होती है। इस स्तर पर विद्यार्थी अधिक सजग रहते हैं। देखिए मित्रों, यदि हम बात करें विद्यार्थी विद्यार्थी जो होता है वह कक्षा का कौन सा घटक का कार्य करता है। देखिए मित्रों, विद्यार्थी कक्षा का द्वितीय चर होता है। द्वितीय चर का मतलब आश्रित चर होता है। एक मिनट दोस्तों, आप समझ लीजिए कक्षा में कितने प्रकार के चर होते हैं। एक दोस्तों आपका होता है शिक्षक। शिक्षक कौन सा चर होता है? देखिए मित्रों, शिक्षक स्वतंत्र चर होता है। और दोस्तों दूसरा चर होता है विद्यार्थी। विद्यार्थी कैसा चर होता है? विद्यार्थी दोस्तों आश्रित चर होता है। और तीसरा आपका पाठ्यक्रम होता है। पाठ्यक्रम कैसा चर होता है? मध्यस्थ चर होता है। देखिए मित्रों, जो शिक्षक होता है, शिक्षक अपने विभिन्न शिक्षण विधियों से पढ़ाने के लिए बच्चों को वह स्वतंत्र रहता है। इसलिए दोस्तों शिक्षक कैसा चर हुआ? स्वतंत्र चर हो गया। और दोस्तों जो विद्यार्थी होते हैं, विद्यार्थी शिक्षार्थी होते हैं, वह दोस्तों किस पर आश्रित होते हैं? वह शिक्षक पर आश्रित होते हैं। शिक्षक जैसा अधिगम कराएगा वैसा विद्यार्थी सीखते हैं। तो दोस्तों जो विद्यार्थी होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वह आश्रित चर होते हैं। और मित्रों तीसरा चर आपका आ जाता है पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम क्या होता है? पाठ्यक्रम जो होता है मित्रों, वह शिक्षक और विद्यार्थी के बीच अंतःक्रिया का माध्यम बनता है। जो शिक्षक होता है इसी पाठ्यक्रम को विद्यार्थी को पढ़ाता है। तो मध्यस्थता कौन कर रहा है? बिचौलिया का कार्य कौन कर रहा है? बिचौलिया का कार्य आपका पाठ्यक्रम कर रहा है। इसलिए दोस्तों पाठ्यक्रम को मध्यस्थ चर कहते हैं। यहाँ पर आप तीन चर को समझ चुके होंगे।
अब देखिए मित्रों, जो अधिगम होता है, अधिगम किस पर निर्भर करता है? अधिगम निर्भर करता है शिक्षक पर। शिक्षक जिस प्रकार का बालक को अधिगम कराता है उसी प्रकार के बालक अधिगम करते हैं। और मित्रों यदि हम बात करें शिक्षण कितने स्तर पर होता है, देखिए मित्रों शिक्षण कई स्तर पर होता है। शिक्षण पहला आपका स्मृति स्तर पर होता है। स्मृति स्तर पर जो शिक्षक होता है, स्मृति स्तर पर दोस्तों जो शिक्षण होता है यह छोटे बच्चों के लिए होता है। और दोस्तों जो कि शैशवावस्था के बालक होते हैं या पाँच दस वर्ष तक के जो बालक होते हैं वह स्मृति स्तर के शिक्षण में पढ़ते हैं। देखिए मित्रों, जो स्मृति स्तर का शिक्षण होता है, स्मृति स्तर के शिक्षण में बालक को रटंतु तोता बनाया जाता है। बालक को किसी भी विषय वस्तु को बार बार रटवाया जाता है, बार बार दोहराया जाता है। देखिए मित्रों, आप लोग छोटे बालक को देखे होंगे कि वह एक ही विषय वस्तु को बार बार पढ़ता है, बार बार उसे रटता है। तो मित्रों स्मृति स्तर का शिक्षण या रटंतु तोता स्तर का शिक्षण किसमें होता है? जो छोटे बालक होते हैं उसे हम स्मृति स्तर का शिक्षण कहते हैं। इसमें विषय वस्तु को बार बार दोहराया जाता है। और मित्रों एक पॉइंट और आता है अवबोध स्तर का शिक्षण। अवबोध या बोध स्तर का जो शिक्षण होता है दोस्तों वह बाल्यावस्था या उत्तर बाल्यावस्था उसके ऊपर के बच्चों के साथ होता है। देखिए मित्रों, अवबोध जब बाल्यावस्था तक आते बालक विषय वस्तु को समझने लगता है, वह चीज़ों को जानने लगता है, सही गलत को पहचानने लगता है, सामूहिकता की भावना उसमें आ जाती है, यानी कि वह विषय वस्तु को समझने लगता है क्या है, कैसे है, क्यों है। तो मित्रों अवबोध स्तर के बालक होते हैं जो कि बाल्यावस्था है उसके ऊपर या उत्तर बाल्यावस्था के बच्चों को सिखाया जाता है। और मित्रों एक सबसे तीसरा स्तर, अंतिम स्तर आपका आता है चिंतन स्तर। चिंतन स्तर जो, जो दोस्तों होता है या उत्तर बाल्यावस्था या किशोरावस्था के जो बालक होते हैं वह परिपक्व होते हैं, वह चिंतन करने के लिए एकदम से तैयार रहते हैं, यानी किसी किसी भी विषय वस्तु को वह तर्क वितर्क के माध्यम से समस्या का समाधान करते हैं। तो चिंतन स्तर का या चिंतन स्तर का बालक जो होता है वह बाल्यावस्था की बाल्या उत्तर बाल्यावस्था या किशोरावस्था के बालक होते हैं, उसे हम चिंतन स्तर का शिक्षण कहते हैं। यह मित्रों थे आपके शिक्षण की बात। और दोस्तों ध्यान दीजिए, जो स्मृति स्तर का बालक होगा उसे बार बार दोहराने के शिक्षण में समझने में वृद्धि होती है। यदि वह किसी भी विषय वस्तु को बार बार दोहराएगा तो उसके शिक्षण स्तर में वृद्धि होगी। इसलिए दोस्तों विद्यार्थी को अधिक सजग रहना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों यदि वह गलत विषय वस्तु को रट लेगा तो उसी को वह मानता है। मित्रों आज हम आपको स्लो इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि पिछले वीडियो में हमारे किसी ने कमेंट किया था कि सर आप बहुत फास्ट पढ़ाते हैं, आप विषय वस्तु को कृपया स्लो पढ़ाइए, तो हम आपको धीरे धीरे पढ़ाएंगे। चलिए मित्रों आपके सामने अगला पॉइंट है विद्यार्थियों के कार्यों पर आधारित आंकड़ों का संकलन करना। देखिए मित्रों शिक्षक का यह कार्य होता है, शिक्षक के घटक के रूप में यह कार्य होता है कि विद्यार्थी जो कार्य कर रहे हैं उनके क्रियाकलापों का एक आंकड़ों का संकलन किया जाए, आंकड़े बनाया जाए, एक ब्यौरा तैयार किया जाए। दूसरा पॉइंट है मध्यस्थता को जारी रखने के लिए, परिवर्तन के लिए तथा समाप्ति के लिए आंकड़ों का विश्लेषण करना। देखिए मित्रों जब हम बालक का ज्ञान के बारे में बालक कितना सीखा उसके जानकारी प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, उनके आंकड़ों का विश्लेषण कर लेते हैं, उनके रोज क्रियाकलापों का विश्लेषण करते हैं। पोर्टफोलियो के माध्यम से हम विश्लेषण कर विश्लेषण करते हैं तो हमको पता चल जाता है कि बालक कितना सीख रहा है। तीसरा पॉइंट है आपका आवश्यक कार्रवाई करना। यदि जरूरी हो, जिस प्रकार की कार्रवाई की जरूरत हो उस प्रकार की कार्रवाई करना कि विद्यार्थी के ऊपर या जो प्रिंसिपल होता है वह अध्यापक के ऊपर कर सकता है। यदि अध्यापक अच्छा नहीं पढ़ा रहा है, व्यवस्थापक जो होता है वह प्रिंसिपल के ऊपर या मैनेजमेंट के ऊपर वह एक्शन लेता है। अब देखिए मित्रों, अगला पॉइंट है आपके सामने, जब विद्यार्थी शिक्षक द्वारा इच्छित व्यवहार कर रहे हों और उनका व्यवहार मध्यस्थता पर निर्भर न हो तब भी आंकड़ों का संकलन तथा रख रखाव करना चाहिए। देखिए मित्रों, जो आपके विद्यार्थी होते हैं, विद्यार्थी यदि शिक्षक के इच्छा के अनुसार भी व्यवहार कर रहे हों तब पर भी उनके आंकड़ों को नोट कर लेना चाहिए, क्योंकि उनके उनके आंकड़े या उनके व्यवहार को नोट करना चाहिए ताकि भविष्य में उनके क्रियाकलापों का अध्ययन किया जा सके। अब दूसरा अगला पॉइंट दोस्तों, नियोजन को कम करके अवरोधक को कम किया जा सकता है। देखिए मित्रों, नियोजन का मतलब होता है प्लानिंग, प्लानिंग और अवरोधक का मतलब है दोस्तों रुकावट। यदि हम किसी भी विषय वस्तु को जब प्लान करके कार्य करते हैं तो उसमें जो रुकावट आती है मित्रों वह कम आती है। अब अगला पॉइंट है, विद्यार्थियों का अनुशासन व्यवहार संप्रेषित कर देना चाहिए। यह निम्न प्रकार से संप्रेषित किया जा सकते हैं, जिसको मित्रों हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो पहला पॉइंट आपके सामने, कक्षा के नियमों की स्थापना, इस्टेब्लिशिंग the class rules. कक्षा के व्यवहार से संबंधित नियम ऐसे होने चाहिए जो कि अध्यापक द्वारा अनुसार आशानुरूप व्यवहार को प्राप्ति करने में सहायक हो। देखिए मित्रों, अध्यापक में अध्यापक को चाहिए कि वह विद्यालय में कक्षा में कुछ नियम ऐसे बनाए ताकि जो बालक हो उसी के प्रति वैसा ही व्यवहार करे जिससे अनुशासन कक्षा में बना रहे। दूसरा पॉइंट आपके सामने, उपयुक्त व्यवहार एवं पुनर्बलन, रीएनफोर्समेंट अप्रोप्रिएट बिहेवियर। जब विद्यार्थी अच्छा व्यवहार करे तो अध्यापक को उन्हें पुरस्कृत करना चाहिए। देखिए मित्रों, पुनर्बलन का मतलब होता है फीडबैक देना या उन्हें प्रोत्साहित करना। जब विद्यार्थी अच्छा कार्य करे या पढ़ने के लिए अच्छा कार्य करे या जब कोई किसी भी क्रियाकलाप में जो शिक्षण अधिगम है, जब कोई भी विद्यार्थी अच्छा कार्य करता है तो शिक्षक को उसे पुरस्कृत करना चाहिए। पुरस्कृत होने से क्या होते हैं, बालक पुनर्बलित होते हैं, बालक उस कार्य को अच्छे से करने के प्रति लालायित होते हैं, अच्छे से और करते हैं। जैसे कि दोस्तों, यह नहीं है कि पुनर्बलन में या पुरस्कार में आप किसी भी वस्तु को ही दें या किसी चॉकलेट को ही दें। दोस्तों आप उसमें यह भी कर सकते हैं, शाबाश आपने बहुत अच्छा किया, आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप ऐसा कर लेंगे। तो इससे भी क्या होते हैं, बालक पुनर्बलित होते हैं। यह भी आपका क्या हो गया, या आपका शब्दांश पुरस्कृत पुरस्कार हो गया। अब मित्रों तीसरा पॉइंट आपके सामने, पुनर्बलन का प्रयोग, यूजिंग रीएनफोर्समेंट। पुनर्बलन का प्रयोग कब करना चाहिए, ध्यान दीजिए मित्रों। विद्यार्थियों से अच्छे व्यवहार की प्राप्ति हेतु अध्यापक को ऐसे पुनर्बलन का प्रयोग करना चाहिए जो विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण हो। इस तथ्य का पता लगाने के लिए कि विद्यार्थी पुरस्कार के रूप में क्या चाहते हैं, अध्यापक को विद्यार्थियों से चाहिए और उनका निरीक्षण करना चाहिए, पूछना चाहिए।
देखिए मित्रों, पुनर्बलन का प्रयोग कब करेंगे? पुनर्बलन का प्रयोग शिक्षक को हमेशा नहीं करना चाहिए। जब विद्यार्थी अच्छा व्यवहार कर रहा हो, अच्छा क्रियाकलाप कर रहा हो, तब विद्यार्थियों को पुनर्बलन दिया जाए, चाहे वह शब्द के माध्यम से, चाहे वह पुरस्कार के माध्यम से। और मित्रों, यदि कोई विद्यार्थी अच्छा कार्य नहीं कर रहा है तो भी उसे आप पुनर्बलन देंगे तो वह और बुरा काम करने के प्रति जागृत होगा। और दोस्तों, कोई जब वह बुरा कार्य कर रहा है तब पर भी आप उनसे पुनर्बलन देंगे तो अच्छा कार्य थोड़ी करेगा। और मित्रों, कोई भी कोई भी व्यक्ति हो गया, कोई भी बच्चा हो गया जो पढ़ने के प्रति या व्यवहार करने के प्रति अच्छा कार्य कर रहा है, नैतिक, सामाजिक, चारित्रिक कोई भी अच्छा कार्य कर रहा है, यदि उसे पुनर्बलित करेंगे, हाँ शाबाश आपने बहुत अच्छा किया या बहुत अच्छा था, आ, ऐसा ही करना चाहिए, तो विद्यार्थी का होता है उसके मन में मन से वह प्रोत्साहित होता है, हाँ हमको सर जी ने इसे अच्छा करने के लिए कहा था। आप चाहे तो उसे किसी भी विषय वस्तु के माध्यम से भी पुरस्कार प्राप्त प्रदान कर सकते हैं। देखिए मित्रों, चौथा पॉइंट है आपके सामने पुनर्बलन हेतु प्रविधि का प्रयोग, using token economics to deliver reinforce. इसके अंतर्गत अध्यापक विद्यार्थियों को जब वह अच्छा व्यवहार करते हैं तो पुनर्बलन के बदले प्रविधि देता है। इस प्रकार की व्यवस्था एक विद्यार्थी समूह तथा पूरी कक्षा के साथ भी की जा सकती है। इस प्रविधि की व्यवस्था करने से पूर्व अध्यापक को विद्यार्थियों को उस व्यवहार की परिभाषा देनी चाहिए जिसे करने के परिणाम स्वरूप विद्यार्थियों को वे व्यवहार किए जाएंगे। देखिए मित्रों, जो शिक्षक होता है, शिक्षक को बालक को पुनर्बलन देने के लिए जब बालक कोई अच्छा कार्य करता है तो उसे विभिन्न प्रविधियों के माध्यम से वह पुनर्बलन देता है, विभिन्न प्रविधियों के माध्यम से वह उसे प्रोत्साहित करता है, चाहे वह शाब्दिक हो, चाहे वह अशाब्दिक हो या भौतिक हो, इत्यादि माध्यमों से वह पुनर्बलन देता है। अब मित्रों, पांचवा पॉइंट की बात करते हैं, निविदा का प्रयोग, यूजिंग। यह अध्यापक तथा वयस्क एवं अध्यापक और बड़े विद्यार्थियों के बीच निविदाएं होती है। यह विद्यार्थियों के बीच लिखित समझौता होता है जिसके अंतर्गत यह स्पष्ट होता है कि विद्यार्थियों को कोई विशिष्ट पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कैसा व्यवहार करना चाहिए। देखिए मित्रों, जैसा कि जो निविदा का प्रयोग होता है इसमें क्या होता है, इसमें कि विद्यार्थियों को पहले बता दिया जाता है कि यदि आप इस कार्य को इस प्रकार से करेंगे तो आपके यह पुरस्कार दिया जाएगा। जैसा कि मित्रों, जो आप क्रिकेट के प्लेयर को देखे होंगे कि क्रिकेट के मैदान में पहले से ही ट्रॉफी रख दी जाती है कि यदि आप इस टीम को इस प्रकार से हराएंगे तो आप इस ट्रॉफी को प्राप्त करेंगे, इसे जीतेंगे। ठीक दोस्तों, उसी प्रकार बालकों को सीखने के लिए या व्यक्तियों को सीखने के लिए क्या किया जाता है, पहले ही बता दिया जाता है, एक पुरस्कार दिखा दिया जाता है कि यदि आप इस प्रकार को इस प्रकार से व्यवहार करेंगे, ऐसा सीखेंगे, इस चीज़ को कर लेंगे तो आपको यह पुरस्कार दिया जाएगा। यह आपका निविदा का प्रयोग हो गया। छठवां पॉइंट आपके सामने प्रारूप का प्रयोग।
अब देखिए दोस्तों, इसके अंतर्गत बाधित विद्यार्थियों को किसी अन्य व्यक्तियों के अच्छा व्यवहार करते हुए दिखाया जाता है। यह बहुत सावधानी पूर्वक करना चाहिए ताकि बालक पर इसका पूरा प्रभाव न पड़े। अब दोस्तों सातवां पॉइंट है आपके सामने, अनुपयुक्त व्यवहार में कमी। सकारात्मक तथा विभिन्न पुनर्बलन आयामों के प्रयोग के द्वारा अनुपयुक्त तथा विभिन्न पुनर्बलन आयामों के प्रयोग के द्वारा अनुपयुक्त व्यवहार कम किया जा सकता है। देखिए मित्रों, आप पुनर्बलन के माध्यम से बालक के अनुपयुक्त भी जो व्यवहार हैं, जो उसकी गलतियां हैं, उसको सुधार सकते हैं, उसको अच्छा बनाने के प्रति प्रोत्साहित कर सकते हैं। अब देखिए मित्रों, इसमें आपका पहला पॉइंट है, नकारात्मक प्रक्रिया का प्रयोग अंतिम प्रत्युत्तर के रूप में करना चाहिए अथवा पहला प्राप्त पुनर्बलन भी समाप्त हो जाएगा। देखिए मित्रों, किसी भी कोई भी बालक अच्छा कार्य किया, अच्छा कार्य किया तो आपने उसे अच्छा पुनर्बलन दिया, आपने उसे शाबाशी दिया, लेकिन मित्रों कुछ देर बाद वही बालक कुछ गलत कार्य कर दिया, शिक्षण विषय शिक्षण प्रक्रिया के दौरान ही कुछ गलत कार्य किया, तो उसे दोस्तों उसे तुरंत उसी समय नहीं डांटना चाहिए, नहीं तो वह जो पहला पुनर्बलन प्राप्त किया था वह भी समाप्त हो जाएगा। जब शिक्षण आपका समाप्त हो रहा हो अंतिम समय में आप उसे नकारात्मक पुनर्बलन दे सकते हो, नहीं आपने यह गलत किया, इसे ऐसा करेंगे तो यह सही हो जाएगा। आपको ऐसा करना चाहिए। ऐसा था दोस्तों, इसे प्रेम से करना चाहिए, इस भाव से करना चाहिए कि बालक पर उसके गलत मानसिक पर गलत व्यवहार, गलत या प्रति प्रतिक्षिप्त न पड़े, वह गलत न सोच ले आपके शब्दों को। दूसरा पॉइंट आपके सामने, घर में कार्यक्रम को जारी रखने के लिए आवश्यक है कि अभिभावकों को व्यवहार प्रबंधन कार्यक्रम में सम्मिलित किया जाए। देखिए मित्रों, विद्यालय को चाहिए कि विद्यालय विभिन्न ऐसे कार्यक्रम का आयोजन करते रहते हैं कि बालक के अभिभावकों को भी वे आमंत्रित करते हैं, ताकि जिस प्रकार का घर का वातावरण होगा उसी प्रकार के बच्चे घर से सीखते हैं, तो उनके व्यवहार में भी सुधार लाया जाता है। और दोस्तों, यदि मित्रों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।